Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है if alpha beta and gamma are the roots of the equation x cube plus x plus one equals to zero then the value of one upon alpha cube plus one upon beta cube plus one upon gamma cube. तो अल्फ़ा बीटा गामा इसके मूल दिए गए तो हमें इसका मान निकालना। देखिए इसके मेथड बहुत बड़े बड़े भी हो सकते हैं, बट यहाँ पर मैं एक आपको बहुत ज़बरदस्त short trick डिस्कस करना चाहता हूँ, जैसे कि कैसे करेंगे। देखिए आपके पास जो मेन इक्वेशन दिया गया आपके पास वो मेन इक्वेशन है x cube plus x plus one equal to zero. अगर आप इसे कंपेयर कर लें आपके standard equation a x cube plus b x square plus c x plus d से इक्वल टू ज़ीरो से, तो आपके पास <clears throat> ए की वैल्यू कितनी आ रही है, आपके पास ए की वैल्यू वन है, ओके, आपके पास बी की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है, आपके पास सी की वैल्यू वन है और आपके पास डी की वैल्यू कितनी है, वन है। तो अल्फ़ा बीटा गामा के रिलेशनशिप्स का इस्तेमाल करके भी आप कर सकते हैं, बट इस इक्वेशन के जो रूट दिए गए हैं, ये जो इक्वेशन है इसके रूट्स आपके पास क्या है, अल्फ़ा है, बीटा है और गामा है। बट आपको क्या चाहिए, one upon alpha cube, one upon beta cube plus one upon gamma cube. As you know guys कि ये जो हमारे पास इक्वेशन है, ये जो हमारे पास इक्वेशन है, कौन सा equation, x cube plus x plus one, इसके रूट्स क्या है, अल्फ़ा बीटा गामा, तो अल्फ़ा इसको सेटिस्फाई करेगा। So I can write alpha cube plus alpha plus one equal to zero. So alpha is equal, alpha cube is equals to कितना हो जाएगा, minus of negative of alpha plus one. इसी तरीके से हमारे पास जो बीटा क्यूब आएगा वो कितना आ जाएगा, बीटा क्यूब आएगा negative of beta plus one, और जो हमारे पास गामा आएगा, गामा क्यूब इक्वल्स टू आएगा negative of gamma plus one. अब हमें देखिए, यदि हमें वैल्यू निकालनी है one upon alpha cube plus one upon beta cube plus one upon gamma cube की, तो हम इन वैल्यू को सब्सटीट्यूट करते हैं, देखते हैं क्या होगा। So one upon alpha cube तो निगेटिव में आ जाएगा ऊपर, okay, one upon alpha cube, but better होगा कि आप पहले इसका एलसीएम ले लें क्योंकि बाद में आपको दिक्कत होने वाली है। तो यदि आप इसका एलसीएम लेंगे तो ऑल टोटल नीचे कितना आ जाएगा, ऑल टोटल नीचे आ जाएगा alpha cube plus beta cube plus gamma cube, alpha cube into beta cube into gamma cube. ऊपर देखिए यहाँ पर आ जाएगा अल्फा क्यूब डिवाइड हो जाएगा, ये बन जाएगा बीटा इंटू गामा का होल क्यूब, और ये बन जाएगा हमारे पास अल्फा इंटू गामा का होल क्यूब, और ये बन जाएगा हमारे पास अल्फा बीटा का होल क्यूब एग्जैक्टली, ओके। अब आइए दोस्तों सोचते हैं अब मेनली होना क्या है। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारे पास जो टर्म बन रही है वो बन रही है बीटा का क्यूब और गामा का क्यूब। तो इसको अलग-अलग करके भी रखा जा सकता है, आप इसको देख सकते हैं, ये बीटा का क्यूब गामा का क्यूब है। तो बीटा के क्यूब की वैल्यू कितनी आई है, माइनस बीटा प्लस वन, और गामा की क्यूब की वैल्यू कितनी आई है, negative of gamma plus one, तो माइनस माइनस हो गया प्लस गामा प्लस वन। इसी तरीके से यहाँ अल्फा क्यूब कितना आएगा, negative of alpha plus one, और ये हो जाएगा गामा प्लस वन। और इसी तरीके से ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा alpha plus one into beta plus one whole divided by alpha into beta into gamma का होल क्यूब। देखिए हमारे पास जो मेन रिलेशनशिप है वहाँ से alpha into beta into gamma हम निकाल सकते हैं। Alpha into beta into gamma equal to कितना होता है, माइनस डी अपॉन ए, तो minus one upon one is means minus one. तो नीचे तो माइनस वन का होल क्यूब है तो माइनस वन ही आएगा। चलिए ऊपर इसको ओपन कर दें तो देखिए कितना आएगा, ऊपर अपने पास बनेगा कितना, बीटा प्लस गामा इससे निकलेगा और बीटा प्लस गामा और साथ में बीटा गामा, ओके, और वन निकलेगा इससे भी, वन निकलेगा इससे ही, वन निकलेगा इससे ही, तो one plus one plus one कितना हो गया, पहले मैंने थ्री ले लिया, देन एक बीटा एक गामा एक अल्फा एक गामा, मतलब you can say two times of alpha plus beta plus gamma बाहर आएगा। और फिर इसके बाद क्या बाहर आएगा, फिर इसके बाद आएगा alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha. चलिए फॉर्चुनेटली सारी चीज़ें हमारे पास में हैं, तो आइए वैल्यू, देर किस बात की वैल्यू रखने में, three plus two times of alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma equal to minus B upon A जो कि जीरो हो जाएगा, plus alpha into beta into gamma, alpha beta beta gamma gamma alpha, that is equal to कितना होता है सी अपॉन ए। यहाँ पे है सी कितना है वन, ए कितना है वन, तो C upon A equal to हो जाएगा one upon minus one. So answer four upon minus one, that will give you minus of four. तो मित्रों ये ज़बरदस्त ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए। धन्यवाद।